Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज जो टॉपिक हम स्टडी करने वाले हैं उसका नाम है nuclear power reactors in India. तो ज्योग्राफी सब्जेक्ट के तहत ये टॉपिक आता है और कोई भी आपका एग्जाम हो, चाहे एसएससी हो या फिर बैंक हो या फिर रेलवे हो या फिर स्टेट पीसीएस हो, कोई भी एग्जाम हो जहाँ पर भी Gen Awareness पूछे जाते हैं वहाँ पर यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है। तो आप अंत तक इस वीडियो को जरूर देखिएगा, काफ़ी कुछ आपको जानने के लिए मिलेगा। कंप्लीट जानकारी हम लेंगे न्यूक्लियर पावर रिएक्टर संबंधित जो भारत में स्थित हैं। कुछ Current Affairs से संबंधित फैक्ट्स भी हम इसमें जानेंगे। सबसे पहले है Tarapur atomic power station TAPS। तो तारापुर पावर एटॉमिक पावर स्टेशन ये तारापुर पालगढ़ महाराष्ट्र में है। ये first commercial nuclear power station है जिसे भारत में बनाया गया था। चार इसकी यूनिट्स हैं। दूसरा है Rajasthan atomic power station RAPS। तो राजस्थान एटॉमिक पावर स्टेशन जिसे राजस्थान एटॉमिक पावर प्रोजेक्ट भी कहते हैं, ये लोकेटेड है रावत भाटा राजस्थान में। आप इस, आपने इसका नाम सुना होगा रावत भाटा के नाम से, Rawat Bhata atomic power station Rajasthan में, इस तरह से आपने नाम सुना होगा। पर इसका जो नाम है वो राजस्थान एटॉमिक पावर स्टेशन है। है कहाँ पर ये? रावत भाटा में। छः यूनिट्स इसकी ऑपरेशनल है। नेक्स्ट है Madras atomic power station MAPS। तो मद्रास एटॉमिक पावर स्टेशन ये कलपक्कम चेन्नई तमिलनाडु में। इसका भी नाम आपने इस तरह सुना होगा कि Kalpakkam nuclear power station Tamil Nadu, ठीक है। और ये इंडिया का first fully indigenously constructed nuclear power station है और इसकी जो दो यूनिट्स हैं वो ऑपरेशनल हैं। 220 मेगावाट की इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करती है हर एक यूनिट। आपको बता दें इंडिया का first large scale fast breeder reactor जिसकी जो कैपेसिटी है 500 मेगावाट इलेक्ट्रिक की है, जिसे प्रोटोटाइप फास्ट ब्रीडर रिएक्टर कहते हैं, इसे भाविनी द्वारा ऑपरेट किया जा रहा है। और साथ ही ये जो है यहाँ पर दो फास्ट ब्रीडर रिएक्टर भी जो है एक्टिव किए जा रहे हैं, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, इस भाविनी के बारे में आगे हम पढ़ेंगे। नेक्स्ट है कैगा जनरेटिंग स्टेशन। तो कैगा जनरेटिंग स्टेशन एक न्यूक्लियर पावर जनरेटिंग स्टेशन है जो कि कैगा में है, कर्नाटक में, और चार यूनिट्स इसकी ऑपरेशनल है। नेक्स्ट है कुंदनकुलम न्यूक्लियर पावर स्टेशन, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कुंदनकुलम न्यूक्लियर पावर स्टेशन ये लार्जेस्ट न्यूक्लियर स्टेशन है हमारे भारत में। और आपको बता दें ये तिरुनेलवेली डिस्ट्रिक्ट तमिलनाडु में स्थित है। दो यूनिट इसकी ऑपरेशनल है। जून 2014 में कुंदनकुलम वन ये single largest power generating unit बना था इंडिया में 1000 मेगावाट इलेक्ट्रिक के साथ। आपको बता दें जो ये कुंदनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट है, यहाँ पर अब छः वाटर वाटर एनर्जी रिएक्टर भी बनाए जाएंगे। Russian state company Atomstroyexport और nuclear power corporation of India limited की मदद से, ठीक है। इंस्टॉल्ड कैपेसिटी यहाँ पर हो जाएगी फिर 6000 मेगावाट इलेक्ट्रिक की, क्योंकि छः रिएक्टर बजाएंगे और हर की जो कैपेसिटी होगी वो 1000 मेगावाट की होगी। नेक्स्ट है नरोरा एटॉमिक पावर स्टेशन। तो नरोरा एटॉमिक पावर स्टेशन ये नरोरा देवाई तहसील बुलंदशहर डिस्ट्रिक्ट उत्तर प्रदेश में स्थित है और दो रिएक्टर्स हैं यहाँ पर, हर एक की कैपेसिटी 220 मेगावाट की है।
नेक्स्ट है ककरापार एटॉमिक पावर स्टेशन। तो ककरापार एटॉमिक पावर स्टेशन ये आपका पड़ता है गुजरात में, चार यूनिट्स ऑपरेशनल है इसकी। अच्छा, करंट न्यूज़ से संबंधित देख लेते हैं। अच्छा, जो जब हम टोटल न्यूक्लियर रिएक्टर पढ़ते हैं ना कि कितने हैं भारत में, तो हम ये तो पढ़ ही रहे हैं कि ककरापार एटॉमिक पावर स्टेशन है और कितनी यूनिट्स उसकी ऑपरेशन है वो भी उसमें काउंट होती है, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे, आगे मैं आपको बताऊंगा मैंने फैक्ट आपको क्यों बताया है। अच्छा, करंट न्यूज़ देख लेते हैं। तो भारत का ये उद्देश्य है कि भारत 18 और न्यूक्लियर पावर रिएक्टर्स आने वाले समय में ऐड करेगा ताकि 13,800 मेगावाट इलेक्ट्रिक की जो कैपेसिटी है वो और ऐड हो जाए, ठीक है। और 2031-32 तक जो न्यूक्लियर एनर्जी है जो प्रोड्यूस करते हैं हम वो 22,480 मेगावाट इलेक्ट्रिक तक पहुंच जाए। फिलहाल N P C I L 24 reactors operate करता है भारत भर में, जिसकी कैपेसिटी है 8,180 मेगावाट इलेक्ट्रिक की। तो इसलिए मैंने बताया था कि 24 रिएक्टर। आप कहेंगे कि यहाँ पर तो आपने ये 6 या 7 ही बताए हैं कि एक ककरापार आपने बता दिया, नरवा बता दिया, पर जो इसके यूनिट्स ऑपरेशनल है उनको भी इसमें गिना गया है। किसी की 4 यूनिट ऑपरेशनल है, किसी की 2 ऑपरेशनल है, ठीक है। तो याद रखिए एन पी सी I L फिलहाल 24 रिएक्टर्स ऑपरेट कर रहा है भारत में। अच्छा, जो एक ककरापार एटॉमिक पावर स्टेशन है इसकी थर्ड एंड फोर्थ यूनिट ये largest indigenous pressurised heavy water reactors रहने वाली है। 4 न्यूक्लियर पावर प्लांट्स जिनमें हर एक की वैल्यू 1000 मेगावाट इलेक्ट्रिक की रहेगी, इनको कुंदनकुलम तमिलनाडु में बनाया जा रहा है रशिया की असिस्टेंस से। 4 700 मेगावाट इलेक्ट्रिक के home built pressurised heavy water reactors ये रावत भाटा राजस्थान में और गोरखपुर में हरियाणा में बनाए जा रहे हैं, ठीक है। ये गोरखपुर याद रखिएगा, हरियाणा वाला गोरखपुर है, ना कि उत्तर प्रदेश वाला गोरखपुर। 10 700 मेगावाट ई के pressurised heavy water reactors sanction कर दिए गए हैं गोरखपुर हरियाणा में। कैगा जनरेटिंग स्टेशन 5 और 6 कर्नाटक और चूटका मध्य प्रदेश में, और 4 पावर यूनिट्स जो है सैंक्शन कर दिए गए हैं माही बांसवाड़ा राजस्थान में। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इस मार्च 2024 में जो इंडिया के first indigenous prototype fast breeder reactor है उसकी कोल्ड लोडिंग को भी विटनेस किया कलपक्कम में। कोल्ड लोडिंग का मतलब होता है जो न्यूक्लियर फ्यूल होता है उसको न्यूक्लियर रिएक्टर का जो कोर है उसमें इंस्टॉल किया जाता है, उसको बोलते हैं कोल्ड लोडिंग। अच्छा, आपको बता दें जो प्रोटोटाइप फास्ट ब्रीडर रिएक्टर है एक तरह की ऐसी मशीन है जो कंज्यूम जितना फ्यूल करता है उससे ज़्यादा फ्यूल जो है प्रोड्यूस करता है, ठीक है। Operationalisation of the prototype fast breeder reactor will mark the start of stage second of India three stage nuclear power programme. तो इंडिया का जो three stage nuclear power programme है उसकी सेकंड स्टेज जो है चालू हो गई है इसी के साथ, जब भारत ने अपना इंडिया का first Indian prototype fast breeder reactor की कोल्ड लोडिंग शुरू की इसी के साथ।
अच्छा, अब जान लेते हैं दो एजेंसीज हैं यहाँ पर। पहली है nuclear power corporation of India limited यानी कि एनपीसीआईएल, इसके बारे में जान लेते हैं। तो एक इंडियन पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, मुंबई महाराष्ट्र में इसका हेडक्वार्टर्स है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ये होली ओन्ड कंपनी है और न्यूक्लियर पावर से जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है उसके लिए पूरी तरह रिस्पॉन्सिबल एनपीसीआईएल है। इसको एडमिनिस्ट्रेट किया जाता है डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के द्वारा और इसकी स्थापना हुई थी सितंबर उन्नीस सौ सतासी में। बीसी पाठक इसके चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। नेक्स्ट है भारतीय नाभिकीय विद्युत निगम लिमिटेड, भाविनी इसको बोलते हैं। तो जो भारतीय नाभिकीय विद्युत निगम लिमिटेड है ये एक होली ओन्ड एंटरप्राइज है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की। डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल में आती है। 22 अक्टूबर 2003 में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। और आपको बता दें तमिलनाडु कलपक्कम में first 500 megawatt electric fast breeder reactor को कमीशन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। डॉक्टर के वी सुरेश कुमार इसके चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर है। तो ये सभी इन्फॉर्मेशन है जो आपको न्यूक्लियर रिएक्टर से संबंधित जाननी चाहिए थी पूरे हमारे जो भारत में है, ठीक है, और आपके आने वाले एग्जाम में काफ़ी महत्वपूर्ण ये रहेगी। इससे पहले भी इस तरह के टॉपिक्स मैं आपके लिए बना चुका हूँ, ज्योग्राफी से संबंधित, इंडियन पॉलिटी से संबंधित, उन्हें भी आप देख सकते हैं playlist में जाकर। इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो current affairs funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत जितना भी हमारा PDF कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक के लिए प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप current affairs funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, बैंकिंग, एसएससी, रेलवे या स्टेट पीसीएस, जहाँ पर भी General Awareness या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा PDF कंटेंट काफ़ी यूजफुल है। अब तो आपको हमारी इस current affairs funda ऐप पर फ्री क्विज भी हम अवेलेबल करा रहे हैं, इन्हें आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। और यदि आप हमारा ये वन ईयर मेंबरशिप प्लान ले लेते हैं, जिसके बारे में मैंने आपको अभी बताया है, इसमें हम आपको कैटेगरी वाइज क्विज भी प्रोवाइड कराते हैं। काफ़ी हाई स्टैंडर्ड क्विज होते हैं। तो एक बार अगर आप हमारे Current Affairs पढ़ लेते हैं, उनके बाद इन क्विज को अटैम्प्ट करते हैं, तो यकीन मानिए आपका Current Affairs सेक्शन काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और आप काफ़ी अच्छा स्कोर कर पाएंगे अपने Current Affairs सेक्शन में। फिलहाल आपको बता दें समर सेल एक्टिव है, टेन परसेंट ऑफ आपको हमारे इस कोर्स पर मिल जाएगा। करना क्या है, वीडियो के लिंक में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके फर्स्ट कमेंट में आपको लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करना है, हमारी current affairs funda ऐप को इंस्टॉल करना है। General Awareness का कोर्स आपको उसमें दिखाई देगा, उस पर क्लिक करना है और ये कूपन कोड आपको लगाना है S U double M E R यानी कि समर। लिमिटेड टाइम ऑफर है। बाकी आप current affairs funda ऐप पर जो रिव्यूज़ होते हैं उन्हें पढ़ सकते हैं, ये एस्पिरेंट्स के रिव्यू हैं और जेन्युइन रिव्यू हैं, फेक रिव्यूज़ नहीं हैं। और इससे आपको पता चल जाए किस तरह से जो एस्पिरेंट्स हैं वो सेटिस्फाई हमारे इस Current Affairs कोर्स से और उनके लिए काफ़ी बेनिफिशियल ये कोर्स रहा है। कोई भी आपका डाउट होगा हमारे इस कोर्स से संबंधित तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की।
साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों हमारे Current Affairs की playlist दी गई, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को आप शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.